I am back to our YouTube channel YouTube channel में आपका स्वागत है जिके प्लीस कानस्टेबल जो की अलरीडी पोस्टस निकला चुके है 4,002 पोस्टस से और अब इंतजार है सेलेबस का तो ये एक्सपेक्टेड सेलेबस है जिके प्लीस कानस्टेबल सेलेबस 2,24 बिसकली ये एक्सपेक्टेड सेलेबस है कि क्या सेलेबस रह सकता है या हो सकता है तो चलिए डिसकस कर लेते हैं जैसे हमने थमनेल में भी लिखा है कि जेके प्लीस कानस्टेबल एक्सपेक्टेड सेलेबस एंड डीटेल्ड सेलेबस detailed syllabus होगा आपको बुरी तरह से जानकारी मिलेगी यहाँ पर पहले हम बात करेंगे general awareness यहाँ general knowledge की देखेगा general knowledge में क्योंकि यह इसकी minimum qualification जो है 10th है लेकिन competitive exam है और इसमें national dances आपको music and literature, Indian culture Indian geography IT and space extra Indian economy उसके बात फिर famous places in India famous places in India books and authors scientific observations उसके बात फिर आप इस चीज़ को भी दियान दीजेगे यहाँ पर जो मैं देख लेता हूँ जो पर पढ़ लेता हूँ यहाँ पर वो expected आप मान लीजेगा important dates about India and its neighboring countries science and innovations जैसे के science and innovations के बात फिर new innovations economic problems in India जैसे geography of India उसके बात फिर national and international current affairs या current events यह वाला पार्ट जो है आप लोग अभी से पढ़ना स्टार्ट कर लीजेगा क्योंकि यह हर एक exam में होता ही होता है जैसे के सिजबी ने जितने भी exams किया है उसमें यह यह देखा गया है उसके बात फिर countries and capital उसके बात फिर Indian history देखेगा Indian history में तीन portion जे ancient, medieval and modern और modern में वो भी freedom struggle का दोर आपको पढ़ना है तो Indian history में आप modern history का जो freedom struggle का दोर है 1857 revolt onwards आप पढ़ सकते हो उसके बात फिर Indian culture and heritage current events जैसे कि मैंने आपको पहले ही कहा उसके बात फिर Indian polity हो, science हो इसको फिलाल आप touch मत कर लीजिएगा क्योंकि यह बहुत बड़ा अपने में एक topic है Indian polity हो, Indian geography हो sorry Indian constitution हो तो यह बहुत बड़ा topic है अगर आप चैनल पे नए हो चैनल को subscribe, video को like करना ना बूलिएगा और देखेगा हमारे comment box से आप वहाँ पे जाएगा वहाँ पे telegram channel की link है अब उसमें join कर लीजिएगा और important updates आपको telegram channel dream high academy के नाम पे है वहाँ पे आपको देखने को मिलेंगे उसके बाद फिर mathematics है elementary mathematics number system, average, time speed and distance देखेगा चाहे number system हो, average हो time speed and distance हो अगर ये होता ही होता है exam में time and work ये भी होता है interest, profit and loss ये expected syllabus के मैं बात कर रहा हूँ और जैसे कि मैंने आपको शुरुआत में कहा कि आप लोग को क्या पढ़ना चाहिए percentage and discount LCM and HCF ratio proportion उसके बाद फिर logarithms and factor age project आगे देख सकते हैं analytical aptitude देखेगा, अब analytical aptitude की बात करते हैं अब तक मैंने दो portions के बारे में आपको बताया पहले में general studies है, उसके बात फिर हमने दूसरी बात की या elementary mathematics के बारे में बात किया अगर general studies की में बात करूँगा यहाँ पे एक और बात यहाँ पे आप add कर सकते हो, यह मैं यहाँ पे बूल गया, अभी बोलना, अभी मैं को याद आ गया, तो यहाँ पे एक चीज़ आपको बहुत जरूरी है शायद आप यह सारा ना पढ़े लेकिन expected syllabus में expected syllabus में यहाँ पे मैं बोल देता हूँ यह आप मान के चलिएगा JKSB ने अगर अब तक 50 exams किया है या 100 exams किया है, जितने भी total मिला के, फास्वर पर पिछले कुछ सालों के मैं बात करता हूँ example के तोर पे मैं बोलता हूँ उसमें JN के UT के बारे में आपको पढ़ना ही पढ़ना लाजमी है जमो कश्मीर UT के बारे में आपको पढ़ना ही पढ़ना है अब पढ़ना क्या है जमो कश्मीर UT के बारे में, जमो कश्मीर UT के जियोग्राफिक के बारे में पढ़ना है एकॉनमी के बारे में पढ़ना है उसके साथ-साथ जैसे रिवर्स के बारे में पढ़ना है जमो कश्मीर में कौन-कौन से रिवर्स है पावर प्रोजेक्ट्स कौन-कौन से है उसके बाद फिर जमो कश्मीर में लेक्स कौन-कौन से है जी हां लेक्स कौन-कौन से है तूरिस्ट डेस्टिनेशन कौन कौन सी है तो यह सारा आपको जहन में रखके चलना होगा और यह सारा आपको पढ़ना होगा खास तर पर मैं जमो कश्मीर के मैं बात कर रहा हूँ यहां पर जी हां एक बार फिर में add होगा ही होगा यह तो expected है, यह तो लाजमी है और यह तमाम aspirants से, तमाम students से मैं एक तरह से कहूंगा कि आप लोग पढ़ लीजेगा उतना time आप मत दीजेगा लेकिन जरूर आप उसके साथ touch रखिएगा analytical aptitude उसके बाद फिर आते ही इसके और पहला है seating arrangements उसके बाद इस second clocks and calendar उसके बाद फिर आगे इसको देख लीजेगा coding and decoding उसके बाद फिर mathematical reasoning blood relationship relationships, analogy series completion and classification series direction, sense test logical man, diagrams alphabet test यह आपको expected syllabus लेकिन जो आपको पढ़ना है एक और यहाँ पर मैं add करना चाहूँगा यहाँ पर एक और बात देखेगा और एक जब JKSSB syllabus release करता है तो उसमें computer होता ही होता है computer उसके बारे में होता ही होता है आज कल तो computer में जब जैसे कि आप computer के बारे में आप पढ़ोगे Genesis आप पढ़ोगे computer के उसके बाद फिर computer hardware के बारे में पढ़ोगे software के बारे में पढ़ोगे उसके बाद फिर IT sector के बारे में पढ़ोगे email antivirus virus के बारे में पढ़ोगे उसके बाद फिर आप जो उसके एक तरह से input devices है devices के बारे में पढ़ोगे तो ये भी आप जहन में रखके चलिएगा कि यहां से भी syllabus पूछा जाता है syllabus इसके बारे में भी add किया जाता है तो आप इन चीज़ों को add कर लीजेगा अभी से और ये expected syllabus मानके चलिएगा जो मैंने अभी आपको कहा खास दूर पर computer उसके बारे में और जमू कश्मी यूटी के बारे में ये तो expected syllabus में शायद definitely 100% होगा उसके बाद है फिर mental ability visual memory, clocks, discrimination, space visualization odd main out, symbolic number classification, analytical reasoning उसके बाद letter series, mathematical number series relationships, concepts, figural, classification, similarities shapes and mirror उसके बाद है फिर और अर्थ, medical, reasoning, coding, decoding, when diagram, non-verbal test, semantic, analogy, number series, problem, solving तो ये है expected syllabus जो हमने बताया आपको लेकर उसमें भी expected में most expected जो हम कहीं के यहाँ पे उसमें है आपको जमू कश्मीर के बारे में पढ़ना जी हाँ, जमू कश्मीर के बारे में आपको जरूर पढ़ना चाहिए और इसके बाद फिर जो current events है, national and international एक, मैं यहाँ पे एक add कर लेता हूँ, पहले है आपको JK UT के बारे में पढ़ना आपको इसके बाद है फिर आपको second number पे आपको computer साब को पढ़ना चाहिए, जी हाँ computers उसके बाद फिर तीसरे नमबर पे, जो expected syllabus में है यहाँ पे है, national and international current affairs तो आप इसके बारे में पढ़ लीजेगा हाँ, अगर आपके पास time मिलता है आपको तो Indian history के बारे में पढ़ लीजेगा Indian geography के बारे में भी पढ़ लीजेगा उसके बारे में खासतर पर Indian history का जो last वाला portion है, वो भी modern history का खासतर पर freedom struggle के बारे में और Indian geography में reverse lakes के बारे में पढ़ लीजेगा तो आपको काफी ज़्यादा help बलेगा आगे जब exam या syllabus आएगा अगर आप चैनल पर नए हो, चैनल को subscribe, वीडियो को like करना ना भूलिएगा और हमारा जो telegram channel है, description में link है comment works में link है, ज़रूर बताईएगा कि expected syllabus क्या हो सकता है हाँ, जी हाँ, expected syllabus में आप से मैं पूछना चाहूँगा क्या JKUT के बारे में आप देखते हूँ कि syllabus होगा कि नहीं होगा और computers के बारे में क्या आपका खयाल है, ज़रूर बताईएगा ताकि बाकि जितने भी aspirants से उनको definitely help मिलेगी और एक तरह से उनका जो है वो, एतमाद जो है वो high होगा तो चलिए, thank you very much